हेलो दोस्तों, नमस्ते, मैं रवि आप सभी को इस नए वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आपके आधार कार्ड के साथ कोई मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है या नहीं है, या कौन सा मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है, इसे चेक करने का प्रोसेस दिखाने वाले हैं। क्या होता है दोस्तों कि कभी-कभी हमें ज़रूरत पड़ता है पता करने की आपके आधार कार्ड के साथ कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है, और हमें पता नहीं होता है कि आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक है या नहीं है। तो आप किस तरह से पता करेंगे उसका कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में हम आपको एक्सप्लेन करने वाले हैं। तो आपको भी अगर जानना है कि आपको अपना किस तरह से पता करना है कि आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है या फिर कौन सा मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है, तो अब आप बहुत ही आसानी से ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप शुरू से लेकर के लास्ट तक जरूर देखिएगा, और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दीजिएगा, जिससे कि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए ज़्यादा समय को वेस्ट नहीं करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको अपना किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। जैसा कि हम यहाँ पे अभी क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिए हैं। इसके बाद आपको यहाँ सर्च बार में टाइप करना है U I D A I. Simply दोस्तों यहाँ पे आपको U I D A I लिख करके सर्च कर देना है। सर्च करते ही दोस्तों Unique Identification Authority of India यानी कि U I D A I का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन होकर के आ जाता है। इसका इंटरफेस कुछ इस तरह से शो हो जाता है। दोस्तों इस पेज का लिंक हम अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, उस लिंक पर क्लिक करके आप बहुत ही आसानी से यहाँ पे आ सकते हैं। यहाँ पे आने के बाद आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करते जाना है। स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ आधार सर्विसेज इस वाले सेशन में आपको यहाँ फर्स्ट नंबर पर वेरीफाई एंड आधार नंबर, इस पे आपको एक बार क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करते ही आपके सामने फिर से इस तरह का इंटरफेस शो हो जाता है। तो आपको सबसे पहले यहाँ पे अपना आधार नंबर को इंटर कर लेना है। आधार नंबर को इंटर करने के बाद यहाँ पे जो कैप्चा शो हो रहा है, इस कैप्चा को यहाँ पे फिल कर लेना है। तो चलिए मैं अपना आधार नंबर और कैप्चा को फिल कर लेते हैं, उसके बाद हम आपको आगे का प्रोसेस दिखाते हैं। दोस्तों मैंने यहाँ पे अपना आधार नंबर और कैप्चा को सही सही फिल कर लिया है। फिल करने के बाद आपको प्रोसीड एंड वेरीफाई आधार पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करते ही दोस्तों आपके सामने इस तरह का इंटरफेस शो हो जाता है। आप यहाँ से देख सकते हैं यहाँ पे सही का निशान लग गया है और यहाँ पे आपका आधार नंबर शो हो जाता है। उसके बाद यहाँ लिखा गया है आधार वेरिफिकेशन कंप्लीट। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपका एज बैंड यानी कि आपका एज आ जाता है कि वह व्यक्ति कितने ईयर्स का है, यहाँ पे शो हो जाता है। जैसे कि यहाँ बीस से तीस ईयर शो हो रहा है। उसके बाद यहाँ पे जेंडर आ जाता है दोस्तों, मेल है या फीमेल है तो यहाँ पे शो हो जाता है। उसके बाद दोस्तों उसका स्टेट शो हो जाता है कि वह कौन सा स्टेट है, यहाँ पे शो हो जाता है।
उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे ध्यान से समझिएगा, यहाँ पे उसका यहाँ पे मोबाइल नंबर शो हो जाता है। उसके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उसका थ्री डिजिट यहाँ पे शो हो जाता है। अगर आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर अगर रजिस्टर नहीं रहता तो यहाँ पे न्यूल लिख देता है। तो दोस्तों इस प्रोसेस को फॉलो करके आप बहुत ही आसानी से अपना आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है या नहीं है, या आपके आधार कार्ड के साथ कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है, आप बहुत ही आसानी से चेक कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दीजिए, जिससे कि हमारे आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और आपके मन में किसी भी तरह का सवाल है या कंफ्यूजन है तो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, हम उसका रिप्लाई ज़रूर करेंगे। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आपको वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।